जानवी कपूर और इशान खटर की फिल्म धड़क इस शुकरवार रिलीज हो रही है अपनी पहली फिल्म को लेकर इन दिनों जमकर प्रोमोशन में बिजी है लेकिन इनकी प्रोमोशन के दोरान जानवी एक गलती कर गई असल जानवी ने अपनी फिल्म के क्लाइमेक्स का खुलासा कर दिया है एक इंटर्विय में जब उनसे पूछा गया कि फिल्म की कहानी बाकी प्रेम कहानियों से कैसे अलग है इस सवाल के जवाब में जानवी ने कहा कि हमारी फिल्म बाकी फिल्मों से अलग है ये वॉलिवुट का मसाला फिल्मों की तरह नहीं है।। उन्होंने कहा कि धड़क के जरीए हम हमारे समाज की एक ऐसी कड़्वी सचाई दिखा रहे हैं जिसके निंदा की जानी चाहिए। धड़क वॉलिवुट की मसाला फिल्म नहीं है जिसमें आखिर मेए मातपिता मान ज यह गिनोना सच है हाला कि इशान ने कहा था कि यह उसका रिमेक नहीं है उस पर आधारित है इसमें कई बदलाप किये गए हैं फिल्म हमने नहीं बनाई है हम आक्टर के तौर पर बात करेंगे अब जानवी ने इस बयान से तो ऐसा ही लग रहा है कि फिल्म धड़क का क्लाइम मिक्स भी मराठी फिल्म सेराट जैसा ही होने वाला है लेकिन असल में फिल्म में दर्शकों के लिए क्या खास है इसके लिए हमें भी 20 जुलाई का इंतिजार करना होगा